999 यानी 27 टोटल 27 आएगा ट्रिपल नाइन आपको लिखना है इस जगे और देखना कैसे घर में सुख सम्रत्दी का सामराज्य हो जाएगा आप जिन्दगी में मजे ही मजे लूटेंगे आपकी जिन्दगी में सब खुशिया मौजुद होंगी आपको कोई अभाव नहीं रह हैं ऐसा लिखने मात्रे से ही आपको चमतकारिक रिजल्ट कुछी दिनों में मिलने लग जाएंगे कुछी शणों में अगर आप लगी है तो कुछी शणों में अगर आपके जीवन में कोई अभाव है या बाधा है तो कुछ पल लग सकते हैं लेकिन आपको रिजल्ट 100% मि चोके 36, 9, 5, 45 हर बार 9 का टोटल आता है ये इतना वंडरफुल चमतकारिक है जिसकी कोई होड ही नहीं है इसकी संपूर्ण जानकारी आज के वीडियो में मिलेगी अगर आप वीडियो में बढ़े रहते हैं अंते तक तो वीडियो पूरा देखेगा हमारी आपसे यही में आपको जनम पत्री संबंदी परामश दिया जा रहा है अगर आप पामिस्ट्री संबंदी परामश लेते हैं या वास्तु संबंदी या तीनो ही सेवाइन लेते हैं तो आपको 7500 रुपे देने पड़ेंगे क्योंकि इंडवेजल सर्विस का चार्ज 2500 है 2500 पामिस्ट्री 500 देने पड़ेंगे और इंडवेजल वन सर्विस लेने के लिए आपको मातरफ 2500 आपको जमा कराने पड़ेंगे तो जनम पत्री परामश लेना चाहते हैं या वास्तो संबंदी परामश लेना चाहते हैं या पाम रीडिंग संबंदी परामश लेना चाहते हैं इसके लिए ह आप सोच सकते हैं हमारे इस अनुभव को तो आप हमसे सबारामश ले सकते हैं इंडविजिल नाइन नमबर ही इटसेल्फ पावरफुल होता है नो अंक के व्यक्ति विलक्षन प्रतिभा के संपन होते हैं ये बहादूर होते हैं सहसी होते हैं और अपरिमित शक्ति के स्वामी होते हैं हर परिस्तिते में निबटने की अथा शमता रखते हैं और अपने धहरे का दामन कभी नहीं छोड़ते हैं अगर मंगल प्रतिकूल है क्योंकि नौ नमबर का स्वामी मंगल रहे हैं मंगल आपका प्रतिकूल है तो लड़ाई जगड़ा आम बात है लेकिन हापने हक लड़ाई लड़ते हैं ये बेवजे किसी से लड़ाई नहीं लड़ते हैं अगर मंगल अच्छा भी है तो इनकी आगे बोलने की या इनकी बात काटने की शमता किसी में भी नहीं होती है ये अधूत व्यक्तित्व के धनी होते हैं लेकिन ट्रिपल बार अगर नाइन नमबर हा गया तो आप सोच सकते हैं इनका क्या सा व्यक्तित्व होता है तो अगर इनका व्यक्तित्व एंजल नमब आप ये नमबर बेहिचक लिख सकते हैं आपको जवरदस लाब मिलता है और नौकी संख्या ऐसे भी महत्वपूर्ण है या वैसे भी किसी भी दिन आप अंजल नमबर को लिख सकते हैं ये triple nine number बहुत powerful होता है अब लिखना कैसे है ये जानिए आपको थोड़ी सी रोली लेनी है या लाल चंदन लेना है और इसको नमबर को तेज़ पत्ते पर लिखना है तेज़ पत्त हर घर में मौजुद होता है तेज़ पत्त अगर आपके पास नहीं है तो भोज़ पत्त पर लिख सकते हैं भोज़ पत्त नहीं है तो सिंपल कागज लिकिन वैसा रिजल्ट नहीं मिलेंगा जैसा आप चाहते हैं तो आपको भोईजपत्र की या तेजपत्र की व्यवस्था तो करनी ही पड़ेगी और आपको लाज चंदन आपके जिंदगी में angel number सहायता करेंगे किसी यूफे परिस्तिती से आप गुजरते हैं तो angel number आपके इस सहायता करते हैं क्योंकि दो guardian angel हर किसी के पास होते है उनको पता ही नहीं होता आप अपने guardian angel को पकारते हैं और triple nine की chanting करते हैं को जबर्दस फायदा होता है आपके जिंद्गी में सुख सम्रद्दी का ऐसा समराज इस्थापित हो जाता है कि दुनिया देखती है चैत्र नवरात्रे इस बार 22 मार्च को शुरू होंगे आपको लाव देंगे तो चैत्र मास में आप ये नवरात्रों में भी ये नमबर लिख सकते हैं इससे आपको जबर्दस फायदा मिलेगा नमबर लिखकर उसके समक्ष आप नवाण मंतर का जाप करते हैं तो आपको जबर्दस फायदा मिलता है सुख सम्रद्दी का संचार आपके जीवन में होता ही रहता है तो हमने आपको ट्रिपल नाइन नमबर लिखने का तरीका भी बता दिया और कैसे इसको अपने घर में रखना है, किस स्थान पे रखना है ये भी आपको बताते हैं आपको अपने घर की उत्तर या दक्रशिन दिशा में आपको रखना है अगर आपका mangal strong है तो दक्षिन दिशा में रखें अगर आपका budd strong है तो उत्तर दिशा में रखें इससे आपको लाव होता है वैसे आपको कुछ भी समझ में ना आए या आप तैये नहीं कर पाएं कि कहां रखें तो अपने पूजा स्थान में इसको रखें आपको लाब होगा आप अपने पर्स में भी रख सकते हैं तीजोरी में भी इस नमबर को लिखके रख सकते हैं आपको बराबर लाब होता रहेगा आप अपने घर की दीवार भी इसको लिख सकते हैं और इसको लिखने मातर से ही आपके जीवन में उन्नती होने लगेगी ये इतना चमतकारी नंबर है, एंजल नंबर है, जो आपको स्पष्ट वादी बनाता है, और आपको रूडी वादीता से दूर करता है, आपको इतना प्रभावशाली बना देता है कि आपको हर बाधा छोटी लगने लगती है, हर रुकावट आपको छोटी लगने लगती है हम email ID के जरीए जवाब देते हैं तो हमसे संपर करिए description में email ID दी हुई है इसके through आप हमसे संपर कर सकते हैं Thank you so much